आइए दोस्तों, आज हम सीखते हैं कि एक प्लांट के लिए गमले की मिट्टी को कैसे तैयार करना चाहिए, उसमें क्या-क्या हमें न्यूट्रिशन ऐड करना चाहिए। नमस्ते, मैं पारुल शर्मा आप सभी का स्वागत करती हूं अपने इस यूट्यूब चैनल पे। आइए शुरुआत करते हैं इस वीडियो की। आप जब भी नर्सरी से कोई प्लांट लेकर आते हैं, पहले उसे दो से तीन दिन आप अपने गार्डन में एज it is रख दें ताकि वो वहाँ के टेम्परेचर से फैमिलियर हो जाए। उसके बाद ही आपको किसी भी पॉट में उसको शिफ्ट करना है। स्टार्टिंग में आप प्लांट को मिट्टी के गमले में ही शिफ्ट करें, क्योंकि मिट्टी के गमले में एयर सर्कुलेशन बहुत अच्छा होता है, जो कि प्लांट की रूट्स के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। सबसे पहले आपको सिक्सटी परसेंट इसमें Garden soil लेनी है, फिर आप ट्वेंटी परसेंट कोई भी organic compost ले सकते हैं। मैंने इसमें इक्वल अमाउंट में जो है वर्मी कंपोस्ट और हमारे पास गोबर खाद भी अवेलेबल है तो गोबर खाद भी ऐड की है। आप जो भी आपके पास अवेलेबल है वो ऐड कीजिए। और दस परसेंट Neem khali आप इसमें ऐड करें और दस परसेंट ही आपको रिवर सैंड ऐड करनी है, जो आज हमारे पास अवेलेबल नहीं है। प्लांट के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है अगर आप उसमें बालू भी ऐड करते हैं तो। और फिर उसके बाद आपको थोड़ा सा Tricoderma ऐड करना है। दोस्तों, Tricoderma रूट्स की ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा होता है और टोटली ऑर्गेनिक होता है। जो ये पॉट में होल होता है उसको कवर करना है। टूटे हुए गमले के पीसेस से आप कवर कर सकते हैं या फिर कोई भी पत्थर भी आप रख सकते हैं ताकि प्रॉपर ड्रेनेज बना रहे। उसके बाद सबसे नीचे हम पॉट में सूखे पत्ते डालेंगे जो कि कुछ टाइम बाद डीकम्पोज हो जाते हैं और कंपोस्टिंग का काम भी करते हैं। दो से तीन इंच की लेयर आप dry leaves की बना दीजिए इस तरह से।
dry leaves के बाद जो भी आपने सॉइल मिक्सचर रेडी किया है उसको फिल कर लें। पॉट आपको हाफ ही फिल करना है पहले, और जो भी प्लांट आपको इसमें शिफ्ट करना है उसको पहले एडजस्ट कर लें। आज हम स्नेक प्लांट लगाने जा रहे हैं जो कि इंडोर प्लांट है एक। आप पहले उसको सेंटर में रखें बिल्कुल और एडजस्ट कर लें अच्छे से, हैंड का सपोर्ट दें। और जो भी आपने मिक्सचर बनाया हम उसको फिर दोबारा से ऐड करेंगे ताकि रूट्स हमारी प्लांट की जो है अच्छे से कवर हो जाएं। इसको हल्के हाथों से आपको मिट्टी को प्रेस करना है और एक से दो इंच का स्पेस पानी के लिए आपको छोड़ना है। तो फाइनली ये हमारा पॉट रेडी हो चुका है। जब भी हम नए प्लांट को पॉट में शिफ्ट करते हैं तो डायरेक्ट सनलाइट में दो से तीन दिन आपको नहीं रखना है, इसको सेटल होने दें। तो thank you so much, take care, bye.